इंसान खुद की गल्ती पर सबसे अच्छा वकील बन जाता है और दूसरों की गल्ती पर सीधा जज बन जाता है पर वह इंसान ये नहीं समझता कि दुनिया का कड़वा सच यही है चाहे कितना भी धन धन कर लो मरने के बाद शोक पत्रिका में निधन ही लिखा जाएगा इंसान की फित्रत भी अजीब है भगवान से लाखों करोडों की चाहत रखता है लेकिन जब मंदिर में जाता है तो अपनी जेब में सिक्का धूरता है वह घर बदलता है लिबास बदलता है रिष्टे बदलता है दोस बदलता है फिर भी परेशान रहता है क्योंकि इंसान कभी खुद को नहीं बदलता कौन क्या कर रहा है कैसे कर रहा है और क्यों कर रहा है दोस्तों आप इन सब बातों से जितना दूर रहेंगे उतना ही खुश रहेंगे मुँ में जबान तो सब रखते हैं मगर कमाल तो वो करते हैं जो इस जबान को समहाल कर रखते हैं गल्ती पर साथ छोड़ने वाले बहुत मिलते हैं लेकिन गल्ती समझा कर साथ देने वाले बहुत ही कम मिलते हैं दोस्तो यही कारण है कि सच का साथ देने वाले लोग अक्सर इस दुनिया में अकेले पाए जाते हैं जहां तक रिष्टों का सवाल है तो आजकल लोगों का आदा वक्त तो अनजान लोगों को इंप्रेस करने में और आदा वक्त अपनों को इगनोर करने में चला जाता है इस दुनिया से थोड़ा समल कर रहो मेरे दोस्त, यहां लोग खुशियां छीन कर पूछते हैं, के खुश हो, कोई हालात नहीं समझता, तो कोई जजबात नहीं समझता, यह अपनी समझ है, कोई कोरा पंणा पढ़ लेता है, तो कोई पूरी किताब नहीं समझता कोई किसी को परखने में पूरी जिंदगी लगा देता है अगर कुछ वक्त उसको समझने में लगाता तो उनके रिष्टे में कभी कोई गलत फहमी नहीं होती हित चाहने वाला पराया भी अपना होता है और अहित चाहने वाला अपना भी पड़ाया है रोग अपने ही शरीर में पैदा होकर नुकसान करता है और आशधी वन में पैदा होकर भी हमारा लाब करती है फलदार पेड और बुणवान लोग ही हमेशा जुकते हैं सूखे पेड और मूर्ख लोग कभी नहीं जुकते कदर किरदार की होती है वरना कदमे तो साया भी इनसान से बड़ा होता है दोस्तों वीडियो के अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि पैसा तो सब कमाते हैं दुआएं भी कमाओ क्योंकि दुआ वहां काम आती है जहां पैसा काम नहीं आता अगर कोई आप से कुछ मांगता है तो उपर वाले का शुक्रिया आदा कीजिए क्योंकि उन्होंने आपको देने वालों में रखा है ना कि मांगने वालों में दोस्तो हमेशा उन लोगों की कदर कीजिए जो आपके अपने हैं आपका भला चाहते हैं एक सच छुपा होता है जब कोई कहता है के मजाग था यार एक भावना छुपी होती है जब कोई कहता है के मुझे कोई फरक नहीं पड़ता एक दर्द छुपा होता है जब कोई यह कहता है कि सब ठीक है एक जरूरत छुपी होती है जब कोई यह कहता है कि मुझे अकेला छोड़ दो बातों का समंदर छुपा होता है जब कोई अपना खामोश रहता है हमेशा एक बात याद रखना खुश नसीब वो नहीं जिसका नसीब अच्छा है बलकि खुश नसीब वो है जो अपने नसीब से खुश है सही वक्त पर पिये गए कड़वे घूँट अक्सर जिन्दगी को मीठा कर देते हैं दोस्तों ये जिन्दगी बड़ी अजीब है एक इनसान के आने की खबर तो नौ महीने पहले ही लग जाती है पर उसके जाने की खबर का नौ सेकंड पहले भी पता नहीं चलता तो दोस्तों जीवन के हर एक पल का भरपूर आनंद उठाईए और उनका खयाल रखें जो आपका भला चाहते हैं आपके सच्चे हितैशी हैं अगर इस वीडियो में कही कई बातों से आप सहमत हैं तो इसको ज्यादा से ज्यादा अपने मित्रों और परिचितों के साथ शेयर कीजिए और हमारे इस प्रयास का हिस्सा बनिये मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्म कूर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक नई दिशा सुनते रहिए मन की आवाज